जमस्कार, आज हमादे साथ प्रहाशी जुनीर कॉशनती है, पुदिर जी थैंक्यू वेरे मच्च वर जाने हैं, तो सबसे जो एसेंशल पार्ट है वो यह समझ लो कि आपकी जो टेक्स का जो पूरा धाजार है, वो आपकी इंकम, एक्सपेंसेज और इंवेस्मेंट, तीन चीजों पर खड़ा हुआ है, कि मेरी इंकम किस सोर्स से है, तो मेरी इंकम ऐसी भी हो सकती है, जहां पर कोई टेक्स नहीं लग रहा है, इंकम भी ऐसी होती है, तो जैसे मैं अधर अपने एंप्लॉयर से एंपियस ले रहा हूँ, तो ओर नन-technal तो है तो इंकम है, पी एफ में जो मेरी इंकम हो जा है, दे थो एंप्लॉयर रहा है, Simonarily मिरो है रहा है लेकिन practitioners मिल जाएगी, तो चैलरी है मगर,Ze एसे ही मेरे पास gratuity मिलती है अभी लीव encashment है यह part of income है लेकिन यह exempt है तो ऐसे ही इन income के अलावा हमारे पास कुछ और income होती है जिसके लिए सरकार deduction देती है अब अगर मैं ATTTA की deduction लेने हैं सेविंग में पैसा किसका नहीं होता तो मुझे वह नहीं मिलेगा new tax regime में यह सारे फ जाते हैं नहीं मिलेगी इसके अलावा आपके पास जो परक्विजिट में अगर मैं किसी senior position पर हूँ मुझे e-soft मिलते हैं मुझे कार लीज है या ड्राइवर सैलरी है या कई बर हमारी कंपनी जो है अपने senior person का insurance भी पे करती है इस तिंग्स आर कम अंडर परक्विजिट्स या बुक्स और पिरेडिकल्स हैं इतना कुछ होता है कि आप 15 से 20 लाग मिनिममम टैक्स फ्री में ले जा सकते हो इसलिए सरकार अपनी आंदनी बढ़ाने के लिए आप लोगों को थोड़ा सा हां उसमें महनत लगती है और कंपनी पॉलिशी भी डिपेंड करता है